हेलो गाइस, तो मार्केट देखिए यहाँ कहीं पे गैप अप ओपन दिया है और ये डिस्टेंस दो सौ अढ़ाई सौ पॉइंट के आसपास का डिस्टेंस है। तो अभी अपना यहाँ पे प्लान क्या होगा, देखिए प्लान क्या होगा, यहाँ पे बायर्स जो है प्रॉफिट में आ चुका है, सेलर जो है ट्रैप हो चुका है। तो मार्केट में क्या हो सकता है, अपसाइड का एक मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है। देखिए अगर कैंडल स्ट्रॉन्ग बना के अपसाइड का मोमेंटम करता है तो रिट्रेसमेंट के बाद बाइंग करेंगे, और अगर मार्केट यहाँ से गिरावट करना शुरू करता है ना तो फिर हमें देखिए थोड़ा प्राइस एक्शन देख के काम करना होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो बायर्स है ना ये कहीं ना कहीं प्रॉफिट में आ चुका है। तो मार्केट थोड़ा बहुत इसका प्रॉफिट कम करने के लिए डाउन साइड का मोमेंटम कर सकता है, लेकिन ज़्यादा डाउन साइड का मोमेंटम नहीं करेगा। तो अगर हमें लगा कि सेलिंग साइड में एक डेढ़ सौ पॉइंट मिल सकता है तो हम पोजीशन बना लेंगे सेलिंग साइड का, अदरवाइज़ बाइंग के लिए थोड़ा रिट्रेसमेंट वगैरह देख के यहाँ पे काम करेंगे, ठीक है। तो वेट करते हैं, देखते हैं मार्केट किस तरह से ओपनिंग। तो गाइस यहाँ पे देखिए मार्केट कहीं ना कहीं साइडवेज हो चुका है, हमने अभी भी किसी भी साइड एंट्री बनाया नहीं है। सेलिंग का तो मन था, लेकिन मार्केट जहाँ से गिरने का कोशिश कर रहा है ना और जिस तरह का कैंडल बना रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कॉन्फिडेंट मिल नहीं रहा है कि सेलिंग साइड का भी एंट्री बनाए, क्योंकि एग्जैक्ट ये रेजिस्टेंस लेवल है और निफ्टी भी कहीं ना कहीं अच्छा पॉजिटिव साइड का मोमेंटम कर रहा है। तो वेट कर रहे हैं, देखते हैं थोड़ा प्राइस एक्शन वगैरह अच्छे से, उसके बाद ही समझ में आएगा, तब हम एंट्री वगैरह बनाएंगे। तो गाइस अभी तक मैंने किसी भी साइड एंट्री लिया नहीं है। देखिए मार्केट में मैं सेलिंग करना चाहता था लेकिन सेलिंग किया नहीं। हालांकि ये जो मोमेंटम आया था ना तब इसमें प्रीमियम बहुत अच्छा बढ़ा था, लगभग 40-50 पॉइंट के आसपास का प्रीमियम बढ़ चुका था, लेकिन कोई बुक कर नहीं पाएगा जिस तरह का मार्केट मोमेंटम दिया। और ये क्यों हो रहा है इस तरह से, देखिए मार्केट जब भी एग्जैक्ट ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, जहाँ से रेजिस्टेंस लिया ना, एग्जैक्ट रेजिस्टेंस लेवल से मार्केट जब भी गिरने का कोशिश करता है ना ब्रेकडाउन वगैरह करके, तो मार्केट इसी तरह से परेशान करता है। और गिरना भी होगा तो इतना ज़्यादा परेशान करेगा ना, या तो वो सेलर को प्रॉफिट बुक नहीं करने देगा या फिर वो मोमेंटम वगैरह करके इस तरह से निकाल देगा। तो जस्ट वेट कर रहा हूँ, देखिए प्रीमियम वगैरह लगा हुआ है, लेकिन क्या करें अभी जिस तरह का वॉलेटाइल मार्केट है तो मैं परेशान नहीं होना चाहता। अच्छा से जब तक मार्केट क्लियर ना हो जाए ना तब तक एंट्री नहीं बनाऊँगा। तो गाइस यहाँ पे देखिए मार्केट काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है। मार्केट क्या कर रहा है, एसएल क्रिएट कर रहा है, फिर डाउन साइड का मोमेंटम कर रहा है। यहाँ पे एसएल क्रिएट किया, फिर डाउन साइड का मोमेंटम कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए अभी भी मैंने किसी भी साइड पोजीशन बनाया नहीं है, मैं जस्ट वेट कर रहा हूँ एक अच्छा प्राइस एक्शन का। ना तो बाइंग साइड का ट्रेड बनाने में बन रहा है, ना तो सेलिंग साइड का तो बन ही नहीं रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ कहीं पे एंट्री होता है, यहाँ पे एंट्री होता तो टारगेट मिल भी जाता, लेकिन यहाँ पे अब सेलिंग करना ना वो भी ठीक नहीं लग रहा है। तो जस्ट वेट करते, ऊपर से साढ़े दस भी बजने जा रहा है, तो थोड़ा सा वेट करते हैं। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर पोजीशन मिला बारह बजे तक तो ठीक है, वरना इसी तरह से दिन आज का क्लोज़ करना पड़ेगा। देखते हैं क्या होता है नहीं होता। ओके गाइस, तो लंबा चौड़ा वेट करने के बाद फाइनली हमने यहाँ कहीं पे पोजीशन बनाया, बाई किया है फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड का पी। अभी देखें तो चालीस पचास रुपये के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। अब देखिए यहाँ पे हमने काफ़ी वेट करने के बाद पोजीशन बना। अभी ये मार्केट कितना नीचे आएगा ये मार्केट को ही पता है, ऐसा नहीं है कि ऐसे मार्केट तुरंत नीचे आ जाएगा या फिर ऊपर चला जाएगा। देखिए ऊपर का तो चांस है कि मार्केट यहाँ कहीं पे वीक वगैरह छोड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ से एक डाउन साइड का भी मोमेंटम कर सकता है, क्योंकि मार्केट देखिए किस तरह का मोमेंटम किया है। यहाँ पे देखिए एक कैंडल छोड़ा है, ठीक है, यहाँ पे कैंडल छोड़ा है और कहीं ना कहीं मार्केट ब्रेकआउट वगैरह करके ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है और मार्केट नेगेटिव भी है, इसलिए हमने थोड़ा सेलिंग साइड का ट्रेड प्रीफर किया रैदर देन बाइंग। बाकी वेट करते हैं, अभी तो कॉस्ट के आसपास ऊपर नीचे कर रहा है। अब ये टारगेट देने में कितना टाइम लगेगा, नहीं लगेगा। बहुत बार क्या होता है देखिए इस तरह से मोमेंटम किया, फिर से ऊपर चला गया, नीचे आ गया और ऊपर से टाइम भी देखे तो साढ़े ग्यारह बज चुका, काफ़ी लेट भी हो चुका है। तो ये पोजीशन हम साढ़े बारह एक बजे तक होल्ड करेंगे। उसके बाद देखिए मार्केट अगर ब्रेकआउट वगैरह करता है तो लॉस भी हो जाएगा। और बाकी जो लॉस का लिमिट है ना यहाँ पे थोड़ा सा देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम लॉस का लिमिट रखने वाले हैं। यहाँ पे हमने बाई किया है फॉर टू सिक्सटी थ्री का प्रीमियम है, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे थर्टी पॉइंट के आसपास का एसएल रखेंगे मार्केट में, क्योंकि यहाँ पे पूरा लॉस देना ठीक होगा नहीं। मैं तो सोच रहा था आज ट्रेड करूँगा ही नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे प्राइस एक्शन थोड़ा अच्छा दिखा, कैंडल वगैरह भी ठीक ठाक दिखा, तो मैंने पोजीशन बना लिया। बाकी अब वेट ही करते हैं, देखते हैं क्या होता है नहीं होता। लॉस कम से कम रखने का कोशिश करेंगे, ज़्यादा लॉस नहीं देंगे मार्केट को, क्योंकि यहाँ पे देखिए मार्केट कभी ऊपर कभी नीचे, थोड़ा बहुत प्रॉफिट थोड़ा बहुत लॉस दिखा रहा है। और देखिए मार्केट अभी जिस तरह का सिचुएशन में खड़ा है ना, यहाँ से जिस साइड भी मार्केट निकलेगा ना स्ट्रॉन्ग कैंडल बना के निकलेगा। तो मैंने एसएल डाल दिया, अगर ऊपर निकलेगा तो ठीक है, जो एसएल डाला वो निकल जाएगा, और अगर नीचे निकला तब हमें जल्दी से प्रॉफिट लेके निकलना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि दोनों साइड एसएल है, वीक वगैरह छोड़ा है, ऊपर साइड भी छोड़ा हुआ है। तो अब देखते हैं मार्केट का ऊपर डिपेंड करता है मार्केट पहले किसको निकाले। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए अपना जो एसएल था मार्केट में हिट हो चुका है। मैंने सिस्टम एसएल डाल दिया था और हमने बात भी किया था कि मार्केट जिस साइड भी निकलेगा स्ट्रॉन्ग कैंडल बनाएगा, तो मार्केट ऊपर के साइड निकला, हमने एसएल डाल दिया था सिस्टम में। देखिए यहाँ पे ज़्यादा बड़ा एसएल देने का कोई मतलब बैठ नहीं रहा था, क्योंकि एक तो हमने पोजीशन लेट बनाया था, ऊपर से मार्केट काफ़ी ज़्यादा साइडवेज भी दिख रहा था, दोनों साइड एसएल था। लेकिन क्या होता है कि देखिए अपने प्लान के अकॉर्डिंग काम करना होता है, तो मेरे को ज़्यादा प्रोबेबिलिटी लग रहा था कि बायर्स का एसएल ज़्यादा मेरे को दिख रहा था यहाँ पे, इसलिए हमने सेलिंग साइड में काम किया था। बाकी रिस्क छोटा सा क्यों लिया था, क्योंकि एक तो पोजीशन हमने लेट बनाया था जैसा कि हमने बात किया, और टाइम भी कम था, तो इसलिए हमने छोटा सा रिस्क लेके यहाँ पे बैठा हुआ था। अगर मार्केट गिरा तो ठीक, नहीं गिरा तो छोटा सा अपना एसएल जाएगा, और जो एसएल गया ये साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास का एसएल हिट हुआ, ठीक है। लॉजिक सिंपल था, जिस तरह से हम हमेशा ट्रेड करते हैं। बाकी ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।